नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं English core class 11 का महत्वपूर्ण 45 प्रश्न जो कि निश्चित तौर पे आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को बिना देर किए हुए शीघ्रता से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। साथियों देखिए, पहला जो प्रश्न आपसे पूछा जाएगा वो पैसेज होगा। तो ये पैसेज को आपको घर पे एक बार पढ़ लेना है दोस्तों, वीडियो बड़ी ना बन जाए इस वजह से मैं आपको सीधा क्वेश्चंस बता देता हूँ। देखिए, पहला जो क्वेश्चन है, वेयर is Assam situated, यानी कि असम जो है वो कहाँ पे स्थित है भारत के मैप के अंदर। तो दोस्तों ये आपका जो है वो नॉर्थ ईस्ट के अंदर है, यानी कि भारत के उत्तरी पूर्वी हिस्सा के अंदर है। तो इसका आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। दूसरा देखिए, Assam is called the tea garden of the world because, Assam को पूरे संसार का टी का गार्डन, ठीक है, चाय का बगीचा कहा जाता है। क्यों कहा जाता है दोस्तों? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। Tea is abundantly grown here, क्योंकि टी जो है वो, चाय जो है वो काफ़ी अधिक मात्रा में यहाँ पे उगता है, ग्रो होता है, ठीक है। तीसरा देखिए, तीसरा जो प्रश्न है दोस्तों, what kind of tea leaves are plucked, मतलब कि किस प्रकार के चाय के पत्तियों को तोड़ा जाता है। तो इसका जो आंसर है साथियों वो हो जाएगा youngest and most slender leaves, यानी कि जो युवा, मतलब कि जो हरे भरे पत्ते होते हैं उसको तोड़ा जाता है, ठीक है। युवा अवस्था ये तो मानव के अंदर होता है, तो भाई उसमें हरे भरे पत्तियां होती हैं तो उसको तोड़ लिया जाता है, ठीक है। अगला देखिए दोस्तों, अगला जो प्रश्न है, when do women and children go off to the garden to pluck the leaves, यानी कि जो हरे भरे पत्तियां हैं उनको तोड़ने के लिए औरतें और बच्चे कब जाते हैं। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अर्ली इन द मॉर्निंग, यानी कि सुबह में, सुबह सुबह ये लोग टी के गार्डन में टी के पत्ते के तोड़ने के लिए जाते हैं, ठीक है। पांचवा देखिए, the leaves are wetted and taken off, taken off to the, उसके बाद जो पत्ते हैं तोड़ने के बाद कहाँ ले जाए जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा फैक्ट्री, ठीक है, उद्योग ले जाए जाते हैं ताकि वहाँ से चाय पत्ती का चाय जो है वो निकाला जा सके। छठा देखिए, छठा जो प्रश्न है दोस्तों, while writing a note which of the following is not used, मतलब ये चार जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से कौन सा उपयोग नहीं किया जाता है जब आप एक नोट मेकिंग बनाते हैं, ठीक है। नोट मेकिंग जब बनाते हैं तो किसका उपयोग नहीं किया जाता है, तो भाई आर्टिकल का उपयोग नहीं किया जाता है, हेडिंग का उपयोग करते हैं, सब हेडिंग का प्रयोग करते हैं, एब्रीविएशन का भी करते हैं, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा दोस्तों, डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब साथियों सेक्शन बी में आपको दिखा देता हूं। देखिए सेक्शन बी में आठवां जो प्रश्न पूछा गया है, in letter writing replying replying to inquiries come under the category of, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सी नंबर बिजनेस लेटर, ठीक है। क्या हो जाएगा, बिजनेस लेटर। नाइन नंबर देखिए, in a formal letter the correct form of the salutation, भाई सैल्यूटेशन करते हैं तो उसका करेक्ट फॉर्म क्या है फॉर्मल लेटर के अंदर, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डियर सर एंड मैडम, ठीक है। जब आप किसी भी अधिकारी के पास में पत्र लिखते हैं तो पहले में क्या लिखते हैं सैल्यूटेशन के रूप में, डियर सर और मैडम, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर, ठीक है। दसवां देखिए, in business letter the name and designation of the address is written on the. Business letter के अंदर जो नाम होता है और डिजिग्नेशन यानी पद होता है वो कहाँ पे लिखा होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए नंबर, ठीक है, लेफ्ट मार्जिन के अंदर लिखा जाता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ए नंबर हो जाएगा इसका राइट आंसर। ग्यारहवां देखिए, Rashmi bought a book and blanks inkpot. Rashmi जो है वो एक बुक खरीदती है और एक इंकपोट दवात खरीदती है। तो इसका यहाँ पे आर्टिकल आपको चूज करना है दोस्तों, तो कौन सा आर्टिकल लग जाएगा आपका? ए एन लग जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है, ए ई आई ओ यू है, ठीक है, ये आपका वोवेल है इसलिए क्या लग गया, ए एन लग गया। बारहवां जो आपका प्रश्न है साथियों, देखिए खाली स्थान of the boys sang a song, मतलब कि जो बच्चे हैं वो क्या कर रहे हैं, गीत गा रहे हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ये नंबर नन हो जाएगा, ठीक है, कोई भी बच्चे जो है वो गाना नहीं गा रहे हैं। अब देखिए सी नंबर आपका सेक्शन सी के अंदर पैसेज आएगा। अब ये पैसेज से आपको आंसर ढूंढ के देना होता है। देखिए दोस्तों ये पैसेज से आपका प्रश्न पूछा गया 14 number, the sun blanks in the west. अब देखिए जो सूरज है वो क्या होता है, डूबता है ना पश्चिम की ओर, तो इसका आंसर हो जाएगा सेट्स, ठीक है, बी नंबर। पंद्रहवां देखिए, आई खालिस्तान how to swim, I Khalistan how to swim, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो B number do not know, मतलब कि हमें तैरना नहीं आता है। सोलह देखिए, कुसुम खालिस्तान प्रीफर टू कीप क्वाइट, जो कुसुम है वो क्या करती है, प्रीफर करती है शांत रखना, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों सोलह नंबर का वो हो जाएगा वुड, ठीक है, क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा, ए नंबर इसका राइट आंसर। सत्रहवां देखिए दोस्तों, सत्रहवां है if I were you I blanks not to do, not do it, तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो आपका हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, I would not do it. कह रहा है कि इफ आई वेयर यू, यदि आप होते तो ये आप नहीं करते, तो I would not do it, ठीक है। आगे दोस्तों सेक्शन डी है, सेक्शन डी के अंदर भी एक छोटा सा यहाँ पे पैसेज दिया गया है, इससे एक प्रश्न पूछा गया है अठारहवां number, the laburnum tree top is blanks. चार ऑप्शंस दिए गए हैं दोस्तों, तो इसका आंसर जो है वो सी नंबर हो जाएगा, क्वाइट साइलेंट एंड स्टिल, ठीक है, ये जो ट्री होता है वो शांत होता है और स्टिल एक जगह स्थित होता है। अगला देखिए दोस्तों उन्नीसवां जो प्रश्न है, what time of the day is described, मतलब कि जो दिन का कौन सा समय यहाँ पे बताया गया है पैसेज के अंदर, तो दोस्तों बी नंबर इसका हो जाएगा आफ्टरनून, ठीक है, आफ्टरनून, ठीक है। बीस देखिए, how does September sunlight appear, जो सितंबर महीना का सनलाइट होता है वो कैसा दिखाई देता है, तो दोस्तों ये जो है वो आपका येलो दिखाई देता है, येलो यानी कि पीला, ठीक है।
आगे देखिए इक्कीसवां, अ फ्यू लिप्स, कुछ पत्ते ब्लैंक्स, तो 21 का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा A number are turning yellow, ठीक है। बाईसवां देखिए, who were Betty and Dolly, Betty and Dolly कौन थे? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों D number cousins of poet mother, ठीक है, जो, अ, कवि की माँ है उनके ये कजिन्स हैं। तेईसवां देखिए दोस्तों, who is the poem of earth, who is the poem of earth, आ, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो आपका ए नंबर हो जाएगा द रेन, ठीक है, क्या हो जाएगा? The rain. चौबीसवां प्रश्न है साथियों, in the poem childhood the poet wants to know. अब देखिए पोएम चाइल्डहुड में जो कवि हैं वो क्या जानना चाहते हैं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो D number the day he lost his childhood, मतलब कि वह दिन जो अपना बचपना होता है, जो बचपना उन्होंने खो दिया उसको ये फिर से लाना चाहते हैं, फिर से इसे देखना चाहते हैं, ठीक है। पच्चीसवां देखिए, we in the poem childhood stands for, मतलब कि वी चाइल्डहुड जो पोएम है उसमें वी का मतलब क्या है। 25 का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो आपका हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, यानी कि the father and the son, ठीक है। आगे देखिए छब्बीसवां जो प्रश्न है वो है beard face in the poem the laburnum, uh, tops means, तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा B number face having stripes on it. सत्ताईसवां जो प्रश्न है दोस्तों, where was the photograph taken, मतलब फोटोग्राफ जो है वो कहाँ पे लिया गया था, तो इसका जो राइट आंसर है साथियों वो हो जाएगा B number on the beach, ठीक है। अट्ठाईसवां प्रश्न है दोस्तों, who is the poet of the poem the laburnum top, तो इस जो ये कविता है इसके कवि कौन हैं दोस्तों, इसके जो कवि हैं वो हैं टेड ह्यूज, ठीक है, कौन है? टेड ह्यूज इसके कवि हैं। नेक्स्ट प्रश्न है साथियों, why did the grandmother keep one hand on her waist, यानी कि जो ग्रैंड मदर है, दादी माँ है, वो अपना हाथ को वेस्ट के ऊपर, कमर के ऊपर क्यों रखती है दोस्तों, तो 29 का ए हो जाएगा टू बैलेंस हर स्टॉप, अपने आप को संतुलित करने के लिए। आपकी दादी भी अपना कमर पे हाथ रख के चलती है ताकि वो सही से चल सके, ठीक है, यही हाल हम सभी का होने वाला है बुढ़ापे में, है ना। आगे देखिए तीसवा जो है वो प्रश्न है, where did the author spend his childhood, यानी कि जो कवि हैं अपना बचपना कहाँ पे बिताते हैं, तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा in the village with his grandmother, गांव में बिताते हैं अपने दादी माँ के साथ में, ठीक है। देखिए दोस्तों बूढ़े लोगों का सबसे सच्चा मित्र उसका अपना पोता होता है, अपना पोती होती है, उसी प्रकार से दोस्तों अंतिम मित्र होता है, और उसी प्रकार से बच्चों का भी मित्र होता है उनके दादाजी, ठीक है। इकतीसवां देखिए, whom the narrator want to duplicate in, आगे है वी आर नॉट अफोर्ड।
We are not afraid to die if we can all be together. देखिए ये जो we are not afraid to die, हम लोग मरने से नहीं डरते हैं, नहीं डरते यदि हम लोग सब साथ में होते हैं। तो इनके नैरेटर कौन है दोस्तों? तो इनके जो नैरेटर हैं वो आपका है कैप्टन जेम्स, ठीक है, कैप्टन जेम्स लुक। ध्यान रहेगा दोस्तों, इकतीस का बी नंबर हो जाएगा कैप्टन जेम्स लुक। अगला जो प्रश्न है साथियों, in discovering Tut the saga continues Howard Carter was. Howard Carter कौन है दोस्तों? तो देखिए ये आप पढ़े होंगे तो ये आपको पता होगा, ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट है। क्या हो जाएगा? ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट, यानी कि बत्तीस का आपका सी नंबर आंसर हो जाएगा। आर्कियोलॉजिस्ट का मतलब होता है भूगर्भ शास्त्री, ठीक है, जो जमीन का जांच पड़ताल करता है कि जमीन के अंदर है क्या। दोस्तों तैंतीसवां प्रश्न है, what did Hu Daozi paint for the emperor, ठीक है, तो तैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा अ लैंडस्केप, ठीक है, landscape B number. Thirty four question है दोस्तों, mister Crocker Harris is blanks. Mister Crocker Harris का इसका राइट आंसर जो है वो आपका हो जाएगा A number, a middle aged master, यानी कि एक मध्यम एज के शिक्षक हैं, मास्टर हैं। पैंतीसवां देखिए, पैंतीसवां जो प्रश्न पूछा गया, who is the author of the adventure. The adventure के ऑथर कौन है, लेखक कौन है? तो साथियों इसके लेखक है जयंत नर्लीकर, ठीक है, जयंत नर्लीकर। अगला जो प्रश्न आपसे पूछा गया है छत्तीसवां नंबर साथियों वो है, Hor is situated on the shore of. Hor कहाँ पे सिचुएटेड है? तो साथियों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा लेक मानसरोवर, मानसरोवर झील के आसपास ये सिचुएटेड है, स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what gift did Lambo give to the author. Lambo जो है वो क्या गिफ्ट देता है, उपहार देता है लेखक को? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों a full sleeved, a full sleeved coat, यानी कि एक कोट देता है जो कि फुल स्लीव होता है। हाफ स्लीव, फुल स्लीव आपको समझ में आता है ना, हाफ स्लीव मतलब हाफ शर्ट, फुल स्लीव मतलब फुल शर्ट, ठीक है। अड़तीसवां देखिए, अड़तीसवां जो प्रश्न है दोस्तों वो आपका देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर, Murad was very fond of Murad, ठीक है। तो अड़तीसवां का जो आंसर है वो हो जाएगा हॉर्स राइडिंग। मतलब ये यार मुराद, अरब मुराद का कहानी आप पढ़े ही होंगे, हॉर्स राइडिंग करना इसे पसंद है, घुड़सवारी करना पसंद है, ठीक है। अरब मुराद के काफ़ी सुंदर सा कहानी आप पढ़े होंगे तो आपको ये चीज़ याद होगा। उनचालीस का देखिए, Aram and Murad belong to blank tribe, मतलब किस जनजाति से अरम और मुराद जो है वो बिलोंग करते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हर ग्लियन, ठीक है, हर ग्लियन, ठीक है। अगला देखिए, which country did the narrator belong to the story the address, मतलब कि जो द एड्रेस कहानी है इसमें से जो नैरेटर है, जो कहानी कह रहा है वो कौन से देश से बिलोंग करता है, कौन से देश से है। तो दोस्तों ये जो है वो हॉलैंड से हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा हॉलैंड से हैं।
अगला जो प्रश्न पूछा गया है दोस्तों वो आपका है, देख पा रहे होंगे एक, इकतालीसवां प्रश्न। तो ये आपसे पूछा गया है what was the name of the niece of Rama Rao, Rama Rao के भतीजी का नाम क्या था? तो भाई इकतालीस अगर पढ़े होंगे ये स्टोरी तो आपको पता होगा, रत्ना इनके नाइस का नाम था, ठीक है। बयालीसवां देखिए, who called Albert Einstein the world is worst liar, मतलब कि who called Albert Einstein, Einstein को कौन कहता था कि दुनिया के सबसे बड़े लायर है, झूठे हैं। तो बयालीस का देखिए राइट आंसर जो है वो आपका बी नंबर हो जाएगा, मिस्टर कोच हो जाएगा, ठीक है। तैंतालीसवां देखिए, who was the mister fitter Fitzgerald, ठीक है, मिस्टर फिजरलैंड कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो आपका हो जाएगा बी नंबर, पर्सन्स नेबर, ठीक है, पर्सन पर्सियंस नेबर, पर्सियंस पड़ोसी, ठीक है। अगला देखिए चवालीसवां जो प्रश्न पूछा गया है आपसे वो स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे आप, what had been Aga Shahid suffering from, Aga Shahid जो है वो किस बीमारी से पीड़ित था? तो भाई इसका राइट आंसर हो जाएगा कैंसर, ठीक है, कैंसर से ये पीड़ित थे। अगला देखिए, what was Andrew Mason profession, Andrew Mason के प्रोफेशन यानी पेशा क्या था? तो भाई इसका प्रोफेशन जो है वो डॉक्टर थे, ये डॉक्टर थे, ठीक है, इनका पेशा क्या था? डॉक्टरी करना। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये पैंतालीसवें क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा और ये निश्चित तौर पे आपके एग्जाम में हेल्पफुल साबित होगा, निश्चित तौर पे आपको इससे मदद मिला होगा। यदि वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और इसे दोस्तों तक जरूर शेयर करें ताकि सभी को इससे हेल्प पहुंच सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।